राजनीतिक पार्टियों नेताओं के बाद हर्याना में प्रशासन भी चुनावी तैयारियों में जुड़ गया है। गुरूराम जलाप्रशासन ने प्रदेश में आगामी चुनावों को देखते हुए कमर कसनी शुरू कर दी है। जलाप्रशासन की तरफ से वोटर लिस्ट को दुरुस्त करने और जादा से जादा नए वोटरों को जोड़ने का भ्यान शुरू कर दिया गया है। और वोटरों को जागरू करने के लिए जागरुता अभ्यान शुरू करेगा। जिसके लिए सबी BLO को आदेश जारी कर दिये गए हैं। साथ 21 जुलाई को विशिश अभ्यान के तहत अपने अपने बूत पर मौजूद रहने के आदेश भी दिये गए हैं। एक as per directions of Chief Electoral Officer अब आने वाले सब्ता से हमारी जुचुनाव की त्यारिया हैं। उसकी एक जुशुरूआत है वो और थोड़ी तीवर गती से हमारी हो जाई। और इसी प्रक्रिया के follow-up में जो हमारी voter helpline center है, call center कहा जाता है, वो भी operational है 1950, कोई भी नागरिक जिसको अगर कोई चुनावी संबंदित, कोई issue है या कोई की correction है, editing है, shifting है, कोई भी vote का, तो वो उसके द्वारा information ले सकता है, तथा वो अपना complete करा सकता है। गुरुग्राम election office की तरफ से आम लोगों से अपीर की गई है कि अगर उनकी voter list में कोई कमी है, या फिर vote shift करने या फिर किसी तरह का correction करना है, तो वो आवेदन कर सकता है। साथ ही voter app की जरिये, BLO की मदद से या फिर voter help line नंबर 1095 के माध्यम से भी लोग अपनी vote और voter list को ठीक करवा सकते हैं, ताकि चुनावों की दिन वोटरों को किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। गोचन ग्रोवर, Total News, गुरुग्राम